नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल GURUDEV ASTROLOGY में। तो तुला राशि वालों दोस्तों, जिस दिन आप यह वीडियो पूरी देख लोगे उसी दिन आप करोड़पति और मालामाल बन जाओगे, पूरी गारंटी है मेरी। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपकी फूटी किस्मत चमकाने का, आपके दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने का उपाय बताने वाला हूं। जिस दिन आप यह वीडियो पूरी देख लेंगे, इस संसार के सारे सुख आपको मिल जाएंगे। बस आपको आज के इस वीडियो को पूरा का पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों आज से पहले ऐसे वीडियो ना कभी किसी ने बनाई होगी ना कभी बनेगी, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से इंसान का हर दुख, हर दर्द दूर होगा, चाहे कितना भी बड़ा कर्ज हो। दोस्तों कुछ दिनों के अंदर ही उतर जाएगा, चाहे कितनी ही बड़ी बीमारी हो। इस वीडियो को देखने के बाद उस बीमारी में भी आराम मिल जाएगा। चाहे दोस्तों शादी नहीं हो रही है तो शादी हो जाएगी, चाहे धन दौलत की समस्या है, चाहे व्यापार नहीं चल रहा है, चाहे नौकरी नहीं लग रही है, सारी धन दौलत के जितने भी समस्याएं हैं सब दूर हो जाएंगी और करोड़पति मालामाल बनोगे, वह भी गारंटेड। बस इस वीडियो को पूरा का पूरा देखना पड़ेगा, तभी जाकर आप लोगों की फूटी किस्मत चमकेगी। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर क्यों भगवान आपकी नहीं सुनते हैं, आखिर आप क्या करें जिससे आपकी फूटी किस्मत चमक उठे और कौन सा वह कार्य है जिसको करने से आप दोस्तों इस दुनिया के सबसे सौभाग्यशाली, सबसे लकी इंसान बन सकते हैं। यकीन मानिए, ये वीडियो जब खत्म आप करेंगे तो आपके अंदर भी एक बहुत बड़ा बदलाव आएगा और आप इस वीडियो खत्म होने के बाद से एक बहुत लकी इंसान बन जाएंगे और आपको अपनी जिंदगी का हर सुख मिल जाएगा, वह भी गारंटी। आइए दोस्तों मेरे साथ शुरू से लेकर आखिर तक बने रहना। देखिए दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि एक दिन में 24 घंटे होते हैं और 24 घंटे में एक समय ऐसा आता है जब ब्रह्मांड के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। अगर व्यक्ति चाहे तो उस समय में खास ध्यान लगाए और एक खास उपाय कर दे तो उसकी सारी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं। ब्रह्मांड के सारे देवता उस व्यक्ति की इच्छाएं पूरी करने में जुट जाते हैं और वह भी तुरंत असर हो जाता है। दोस्तों इन 24 घंटों में एक समय ऐसा आता है जब ब्रह्मांड के दरवाजे खुलेंगे, सारे देवता एकत्रित होंगे और आपकी हर समस्या दूर करेंगे और इस संसार का सबसे सफल इंसान केवल और केवल वही व्यक्ति बनेगा। बस आपके मन में आस्था होनी चाहिए, बस आपके मन में विश्वास होना चाहिए। कई लोगों ने दोस्तों उस समय के अंतराल में इस खास उपाय को किया है, उसके बाद आज उनकी पूरी दुनिया ही पलट चुकी है। चाहे धन दौलत हो, चाहे संसार के हर एक सुख हो, उनको सब कुछ मिल जाता है।
दोस्तों, मैंने कई लोगों से खुद जाकर बात करी है। कई लोगों के दिन चमत्कारिक रूप से कुछ मात्र घंटों के अंदर भी पलटे हैं। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं उस समय को जानना, उस उपाय को जानना, तो आज के इस वीडियो को देखना, क्योंकि 24 घंटों में से एक समय ऐसा आता है जब ब्रह्मांड के सारे दरवाजे खुलेंगे और फिर आपकी किस्मत चमक उठेगी, आपका फूटा नसीब चमक जाएगा, आपकी सोई किस्मत जाग जाएगी। तो दोस्तों, बस आपको वीडियो में आखिरी तक बने रहना पड़ेगा, तभी जाकर आपको सब कुछ समझ आएगा। लेकिन दोस्तों, अगर आप वीडियो को आखिरी तक नहीं देखेंगे तो आपको कुछ समझ नहीं आने वाला है। मैं आपसे एक छोटे से विनती करता हूं। देखिए, भगवान है, आज तक भगवान को किसी ने नहीं देखा, लेकिन हमारे मन में विश्वास है, हमारे मन में आस्था है, इसीलिए हम भगवान को मानते हैं और भगवान के प्रति हम आस्था रखते हैं और भगवान से मन्नत मांगते हैं और भगवान हमारी अक्सर सुनते हैं। दोस्तों, कभी-कभी देर से सुनते हैं, लेकिन सुनते जरूर हैं। आप में से कुछ लोग बोलेंगे कि मेरी तो नहीं सुनते। देखिए, अगर आप इस संसार में रह रहे हैं, आपको दो वक्त की रोटी मिल रही है, आपका परिवार सुरक्षित है, तो दोस्तों आपके ऊपर भगवान की कृपा अवश्य रूप से है, तभी जाकर आप इस संसार में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। वरना ऐसे बहुत से नास्तिक लोग हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो दिन भर तड़पते रहते हैं क्योंकि उनके कदम अच्छे नहीं होते हैं। इसलिए भगवान के प्रति आस्था रखना बहुत जरूरी है और उन्हीं की कृपा से आज हम सुरक्षित हैं और अपना और अपने परिवार का जीवन यापन कर रहे हैं। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों, आप लोगों को आस्था और विश्वास रखना है इस उपाय को करते वक्त, क्योंकि वह जो समय है उस अंतराल में अगर आपने पूरी निष्ठा के साथ यह उपाय गढ़ दिया तो दोस्तों समझ जाना कि आपके नसीब के द्वार खुल जाएंगे, आप अपने संसार के सर्वश्रेष्ठ आदमी बन जाएंगे। दोस्तों, शुरुआत से लेकर आखिरी तक बने रहना और वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को नजरअंदाज करने की भूल मत गणना, क्योंकि जो वीडियो को नजरअंदाज करेगा, यकीन मानिए वह बहुत ही बड़ा महामूर्ख इंसान होगा, क्योंकि मूर्ख ही होगा और नास्तिक ही होगा जो ऐसे वीडियो को नजरअंदाज करेगा। तो आइए दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने इतनी महत्वपूर्ण वीडियो आज की तारीख में बना ही दी है। इस वीडियो के पीछे कई दिनों का नहीं बल्कि कई महीनों का संघर्ष, कई महीनों की मेहनत छुपी हुई है। और अगर आप आज के इस वीडियो को लाइक नहीं करेंगे तो दोस्तों मुझे बहुत बुरा लगेगा, मैं बहुत ज्यादा उदास हो जाऊंगा, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो केवल और केवल आप लोगों के लिए, आपके दोस्तों अच्छे जीवन के लिए, आपके परिवार के लिए मैं बना रहा हूं। अगर आप यह वीडियो लाइक नहीं करेंगे तो दोस्तों बहुत बुरा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दें। मैं आपके लिए मेहनत करता हूं तो बदले में आप भी मुझे वीडियो को केवल लाइक तो कर ही सकते हैं। तो आइए वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जो भी व्यक्ति सच्चे मन, सच्ची श्रद्धा से जय बजरंगबली लिखेगा, दोस्तों, अगले 24 घंटों के अंदर उसे बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी। तो अभी अभी जाएं और लिख दें जय बजरंग बली। और अगर कोई सवाल हो, कोई परेशानी हो, तो निश्चिंत होकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों को आपकी समस्याओं का समाधान जरूर से जरूर बताऊंगा। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों। अब दोस्तों, मैं आपको समय बता देता हूं। देखिए, दिन के होते हैं 24 घंटे और इस समय अंतराल में करीब दो बार 11-11 बजे होते हैं। एक तो सुबह के समय होते हैं और एक रात्रि के समय होते हैं। सुबह के समय में दोस्तों हम ज्यादा कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि सुबह के समय में जो ब्रह्मांड के देवता होते हैं वह उनका समय नहीं होता। लेकिन जो रात्रि के 11-11 बजे होते हैं, ऐसा माना जाता है कि उस समय भगवान अपने ब्रह्मांड के दरवाजे खोल देते हैं। इस समय अंतराल में जो भी व्यक्ति, यानी कि रात्रि 11-11 बजे पर, अगर जो भी व्यक्ति सच्चे मन, सच्ची श्रद्धा से भगवान को, यानी कि जो अपने इष्ट देवता होते हैं, आप जिस भी भगवान को मानते हैं, भोलेनाथ जी को, या फिर दोस्तों आप बजरंग बली को, या फिर आप लक्ष्मी जी को, या फिर दोस्तों आप किसी भी अपने फेवरेट जिसे आप सबसे ज्यादा मानते हैं, उस भगवान से आप मन्नतें करते हैं। आप जो भी मांगते हैं माना जाता। समय अंतराल में भगवान आपकी हर मुराद पूरी कर देते हैं, वह भी तुरंत। दोस्तों, तो इस समय का बहुत महत्व होता है। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि अंक शास्त्र के अनुसार भी 11 अंक का बहुत महत्व है। दोस्तों, अंक शास्त्रों के अनुसार ही नहीं, बल्कि कई बार लोगों को जब भी ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट दिखता है, तो दोस्तों कई ऐसे लोग हैं जो इस समय को बहुत शुभ मानते हैं। दोस्तों, इस नंबर के पीछे वैज्ञानिक कारण भी है। वैज्ञानिक भी इस नंबर को बहुत शुभ मानते हैं और साथ ही हमारे धर्म शास्त्रों में, हमारे सनातन धर्म में भी ऐसे समय को बहुत महत्व दिया जाता है। जिस तरह से दोस्तों ब्रह्म मुहूर्त में हम सुबह जल्दी उठकर पूजा पाठ करते हैं। कई मंदिरों में ब्रह्म मुहूर्त में भगवान की आरती होती है। ठीक उसी प्रकार यह जो समय है ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट बजे का, यह समय भी हमारे शास्त्रों में बहुत महत्व दिया जाता है। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट हो पर एक छोटा सा उपाय कर देंगे और अपनी मन्नत मांग लेंगे तो यकीन मानिए आपकी मन्नत तुरंत पूरी हो जाएगी। इस ब्रह्मांड के सारे देवता आपकी मन्नत को पूरा करने में लग जाएंगे। दोस्तों, आइए पूरी वीडियो विस्तार से जान लेते हैं। दोस्तों, इस उपाय को बिल्कुल शांत होकर करना है। अगर आपके घर में रात्रि ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर शोर शराबा होता है, टीवी चलती है, तो कृपया करके थोड़ा एकांत में चले जाएं और अपने घर में भी सभी को शांत रहने के लिए कह दें, क्योंकि यह जो क्रिया है यह बिल्कुल शांत में होती है।
दोस्तों, बिल्कुल शांत वातावरण में ही इस क्रिया को किया जाता है, इसलिए अपने घर में बिल्कुल शांति वातावरण रखना पड़ेगा आपको। और आपको मैं बता दूं कि मन में पूरी तरह से विश्वास होना चाहिए और आस्था होनी चाहिए, तभी जाकर दोस्तों यह काम करने वाला है और वह भी गारंटीड काम करेगा। अब दोस्तों बिल्कुल ध्यान से सुन लीजिए, प्रक्रिया क्या करनी है। देखिए, जैसे ही ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट हो, जैसे ही ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट हो तो आपको अपने साथ एक प्लेन पेपर लेना है। देखिए, आप एक प्लेन पेपर ले लें और उस प्लेन पेपर के ऊपर आपको पेन से किसी भी कलर का पेन हो तो चलेगा। आप उस प्लेन पेपर पर अपने हाथों से आपकी जो भी मनोकामना है, दोस्तों एक समय में केवल एक मनोकामना होनी चाहिए, यानी कि एक दिन में केवल एक मनोकामना होनी चाहिए। आप अपने पेन से अपने हाथों से लिख दें। उस प्लेन कागज पर आपको पूरे ग्यारह बार लिखना है। आपकी जो भी मनोकामना है पहले वह मनोकामना लिख दें और भगवान का नाम लेते हुए जो भी आपके भगवान है, यानी कि अगर बजरंग बली को आप मानते हैं तो आपको कुछ इस प्रकार लिखना है। बिल्कुल ध्यान से सुन लीजिए क्या लिखना है। मान लीजिए आपका धन का समस्या है, आपको धन की आपकी मनोकामना है, तो आप क्या करेंगे? बिल्कुल ध्यान से सुन लीजिए। धन्यवाद बजरंग बली, मुझे इतना धन देने के लिए धन्यवाद। अब आप यह लाइन पूरी ग्यारह बार लिखनी है। उस पन्ने पर, उस पेज पर ग्यारह बार अपनी मनोकामना लिखनी है। आपको ऐसा समझना है कि मेरी मनोकामना पूरी हो चुकी और आप भगवान को धन्यवाद कह रहे हैं, यानी कि ग्यारह बार आपको भगवान को धन्यवाद कहना है कि धन्यवाद बजरंगबली, मुझे इतना धन देने के लिए धन्यवाद बजरंगबली, मुझे इतना धनवान बनाने के लिए। जो भी आपकी मनोकामना हो, बस आपको शुरुआत में धन्यवाद बजरंगबली करना है या फिर धन्यवाद शिवजी करना है या फिर धन्यवाद कृष्ण भगवान करना है, जिस भी भगवान का आप सबसे ज्यादा मांगने आप उस भगवान का धन्यवाद करके अपनी विश लिख दें। मान लो आपकी विश है खुद का घर बनाना आना, यानी कि आपको अपना खुद का घर चाहिए, तो धन्यवाद शिवजी मुझे अपना घर देने के लिए धन्यवाद शिवजी मुझे अपना घर देने के लिए, फिर धन्यवाद शिवजी मुझे मेरा घर बनवाने के लिए। आपकी जो भी मनोकामना हो या फिर अगर शादी की हो तो आप इस प्रकार से लिखते हैं, धन्यवाद शिवजी मेरी शादी के लिए, बस इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। वह भी पूरा ग्यारह बार आपको लिखना है। अब आपने ग्यारह पन्ने पी आर एच लिख लिया, अब उसको फोल्ड कर लें। अब उसको फोल्ड करके अपने हाथों में ले लें और घड़ी में समय अवश्य रूप से देखें। जैसे ही ग्यारह बजकर दस मिनट बजे हो, उसको पन्ने को, उस चिट्ठी को आप अपने दिल पर रख लें। आप अपने दिल पर रख लें और आंखें बंद कर लें और भगवान का ध्यान करें। भगवान को कहे कि हे भगवान मेरी मनोकामना पूरी कर दो, हे भगवान मेरी मनोकामना पूरी कर दो, और एक मंत्र का जाप करे जैसे ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट हो।
इस मंत्र का आपको जाप करना है। मंत्र क्या है? ओम हम हनुमंते नमः। ओम हम हनुमंते नमः। मंत्र बिल्कुल ध्यान से सुनिए। ओम हम हनुमंते नमः। यह बजरंग बली का मंत्र है, हनुमान जी का मंत्र है यह मंत्र। दोस्तों, कलयुग का सबसे बड़ा चमत्कारिक मंत्र है, इसलिए इस मंत्र का जाप अवश्य रूप से करिएगा, क्योंकि हनुमान जी कलयुग में दोस्तों अपने भक्तों की हर मनोकामना पूरी करने के लिए, हर भक्तों की रक्षा करने के लिए धरती पर ही मौजूद है और इस ब्रह्मांड के सबसे शक्तिशाली है। दोस्तों, इसलिए आप इस मंत्र का जाप करें और उस चिट्ठी को अपने दिल पर लगाएं। करीब दो मिनट तक, यानी कि ग्यारह बजकर दस मिनट से ग्यारह बजकर बारह मिनट होने तक आपको यह उपाय करना है। इस उपाय को करने से आपकी मनोकामना भगवान तुरंत सुन लेते हैं और आपकी मनोकामना अवश्य रूप से पूरी हो जाती है। अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है। अभी इस उपाय का एक मुख्य चीज भी मैं आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को छोड़ने की भूल मत करना, क्योंकि आप में से कई लोग हैं जो बहुत जल्दी में हैं। आजकल आधा अधूरा वीडियो देख लेंगे और चले जाएंगे उपाय करने के लिए। अरे इतना भागो मत, कुछ नहीं होना है। भागने से थोड़ा रुक जाओ और हर चीज को अच्छे से समझ लो। देखिए, इस उपाय को जब आप करेंगे तो आपको सबसे पहले स्नान करना है। देखिए, सुबह तो सब नहाते हैं, लेकिन रात्रि में जब आप अच्छे से खाना खाना खा लें, जब आपको पता है कि बस अब तो सोना ही है, यानी कि करीब साढ़े दस बजे आप नहा धो लें और अच्छे स्वच्छ हो जाएं। उसके बाद आप इस क्रिया को करिएगा दोस्तों, क्योंकि आप भगवान का ध्यान करने जा रहे हैं। आप इस संसार का जो सबसे बड़ा और सबसे शुभ समय है ग्यारह ग्यारह बजे, उसमें भगवान का ध्यान करने वाले हैं, तो आपको बहुत स्वच्छ रहना पड़ेगा। और हां, एक अच्छे स्वच्छ फर्श पर बैठे अच्छे पोछा अच्छा लगाकर अच्छा आसन बिछा लें और फिर ही आप इस क्रिया को करिएगा दोस्तों। और घर में सभी को कह दें कि चिल्ला छोट ना करें, बच्चों को भी समझा दें दोस्तों, और अगर उनकी भी कोई इच्छा है तो उनको भी कह दें कि आप इस तरह से इस उपाय को कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन ध्यान रहे, एक बार में केवल एक ही चीज मांगेगा। अगर एक बार में दो तीन चीजें मांग ली तो भगवान फिर एक भी चीज नहीं देंगे। और हां, मन में विश्वास होना बहुत जरूरी है। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे कि क्या यह पागलपन ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे अंधभक्त हैं दोस्तों, बहुत सारे पागल लोग हैं जो हमारे धर्म की कुछ चीजों को ही नहीं मानते। देखिए दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि 11-11 बजे पर संसार का सबसे बड़ा शुभ समय शुरू होता है। देखिए, 24 घंटों में से एक समय ऐसा आता है, कुछ सेकंड ऐसे होते हैं जब भगवान अपने ब्रह्मांड के सारे दरवाजे खोल देते हैं, जब यह ग्रह चक्र खुलते चलते हैं।
दोस्तों, तो एक समय अंतराल ऐसा आता है जिसमें ब्रह्मांड के सारे दरवाजे खुल जाते हैं और साक्षात नारायण साक्षात दोस्तों नारायण दर्शन देते हैं और उन तक अपनी बात बहुत जल्दी पहुंच जाती है। तो अगर उस समय आपकी मुराद भगवान तक पहुंच गई तो समझ लेना आपका हर काम बन जाएगा। तो दोस्तों, आशा है मैं ये बात आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अब दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जब आप ये उपाय कर ले तो इसके बारे में आपको किसी को नहीं बताना है। मान लो घर के कुछ व्यक्ति है तो ठीक है, उनको तो पता लगेगा ही लगेगा, लेकिन इसके बाद आप इस उपाय के बारे में ना ही अपने पड़ोसी को बताएं, ना ही रिश्तेदार को बताएं। इस बात को गोपनीय रखना है। दोस्तों, किसी को भी यह उपाय नहीं बताना है। ध्यान रखना इस बात का, इसका हौवा नहीं बनाना है, क्योंकि देखिए भारतवर्ष ऐसा वर्ष है, भारत देश ऐसा देश है कि भेड़ चाल चली जाती है। दोस्तों, इस भेड़ चाल में दोस्तों कई लोग एक के बाद एक के बाद सब चलते जाते हैं, इसलिए भेड़ चाल नहीं बनानी है इस उपाय को। देखिए, ये जो समय है बहुत ही कीमती समय, और अगर इस समय अंतराल में करोड़ों लोग मन्नतें मांगने लग जाएंगे तो फिर भगवान की किसकी सुनेंगे। इसलिए इसको थोड़ा सा प्राइवेट रखिएगा और वीडियो छोड़ने की गलती मत करना, क्योंकि आप बहुत महत्वपूर्ण चीज मैं बताने वाला हूं। अगले 24 घंटों में आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने जा रहा है,
क्योंकि ये लोग बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि आप जीवन में आगे बढ़े। ये लोग बिल्कुल भी नहीं जाएंगे कि आप जीवन में बड़ी बड़ी सफलता या अच्छे अच्छे परिणाम प्राप्त करें। देखिए, हमने आपको कई बार बताया है कि जो दुश्मन होता है उसे तो आप बहुत अच्छे से उसका सामना कर लेते हैं। आपको पता होता है कि यह व्यक्ति मेरा दुश्मन है, लेकिन जो छुपा हुआ दुश्मन होता है, जो आपके आसपास होता है, जो पीठ पीछे आप पर वार कर रहा होता ही, उसे आप नहीं पहचान पाते, उसकी चालकों को आप नहीं समझ पाते। और इसी कारण दोस्तों जीवन में बार बार आपकी हर हो रही है। तुम्हें बस आपसे ही कहना चाहूंगा कि आपको जो अपने छुपे हुए दुश्मन हैं उन्हें पहचानना चाहिए। जो लोग पीठ पीछे आप पर बोल कर रहे हैं, पहले आप उनकी सच्चाई जान लीजिए। उसके बाद दोस्तों जीवन में कोई बड़े निर्णय लेना, क्योंकि आप नहीं समझ पा रहे आपकी पीठ पीछे जो घटनाएं हो रही हैं, उन्हें घटनाओं की वजह से आपकी जिंदगी में बार बार इतना दुख रहा है। दोस्तों, अपने अपने जीवन में बहुत मेहनत करी है, बहुत प्रयास कर ही, आपने कहीं कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन बार बार दोस्तों आपकी जीवन में जो संकट आ रही है उसका सबसे बड़ा कारण है वह एक व्यक्ति जो पीठ पीछे आप परिवार करता है, जो पीठ पीछे आपके खिलाफ बहुत ज्यादा दुश्मनी अपने अंदर भरकर बैठा है। तो आपके दोस्तों यह बात समझनी होगी कि जीवन में यदि आप सबका भला करने जाओगे तो लोग आपको बहुत ज्यादा कमजोर समझ लेंगे, लोग आपको बहुत ज्यादा बेवकूफ समझ लेंगे और आपकी अच्छाई का गलत तरीके से फायदा उठा सकते हैं। इसीलिए आपको थोड़ा चतुर, आपको थोड़ा चालाक बनने की बहुत ज्यादा आवश्यकता ही नहीं।
तो दोस्तों, जीवन भर आप ऐसे ही परेशान रहते रह जाओगे। उसी के साथ दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे में तीन विशेष सावधानियां का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना होगा, वह भी आज हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, एक छोटी सी चींटी अगर हाथी के कान में घुस जाए तो वह हाथी को भी पागल कर सकती है। एक बिजली की मार पूरे पहाड़ को चकनाचूर कर सकती है और एक छोटा सा दीपक अंधकार को मिटाकर प्रकाश का फैलाव कर सकता है। तो आप खुद को छोटा क्यों समझते हैं? आपके अंदर भी शक्ति का भंडार है। आप दुबले हैं, पतले हैं, हाइट आपकी कम है, कच्छ छोटा ही शक्ल, सांवली है, रंग गोरा है, कला है, कुछ फर्क नहीं पड़ता। आपके अंदर आत्मविश्वास कितना ही, आपके अंदर इच्छा, शक्ति ग्रहण, शक्ति हौसला, बुद्धि विवेक कितना है और किस बढ़ता है। और अगर आपके अंदर कुछ कर दिखाने का आत्मविश्वास से जुनून ही, तो आप कभी भी कुछ भी कर सकते ही। और इन 24 घंटे में आपको इस बात का ही खास ख्याल रखना है, क्योंकि साल के बच्चों भी अंतिम दिनों में बहुत ही शानदार गजकेसरी योग का निर्माण हो रहा है, जिसका बहुत अच्छा फायदा उठा सकते हैं। खास तौर पर सिंह राशि वालों कुंडली में चमक देखने को मिल रही है। शुक्र ग्रह के प्रभाव से और राशि बुध की स्थिति आपकी जीवन में सकारात्मक स्थितियों लेकर ए रही है। आपको महसूस कहा कि कुछ समय से जो कम अटके पड़े वह कम संपन्न होंगे। आपके अंदर एक गजब का उत्साह बना रहेगा और किसी भी कम को पूरा करने में लोग आपको बहुत सहयोग करेंगे। एक सपोर्ट लोगों का मिलेगा जो आपके लिए बहुत ही शुभ और बहुत फायदेमंद साबित होगा। लेकिन अगर निवेश करने का मौका मिलता है तो लोगों की बातों में आकर के निवेश नहीं करना है, वरना फायदे की जगह बहुत बड़ा नुकसान आपका हो सकता है। बस इस बात का ध्यान रखना, आने वाले जो अगले 24 घंटे हैं प्रत्यक्ष रूप से धन आएगा। इतना धन बन सकता है जितना आपने सोचा नहीं होगा। लेकिन जरूरी है आपने व्यवसाय को संभल कर चले। जहां भी आप नौकरी करते हैं अपने दस्तावेजों को संभल कर रखें। उन्नति की पूरी पूरी संभावना है, लेकिन आपको अपनी आंखों को बंद नहीं करना है, कानों को खुला रखना है। अपने आसपास क्या हो रहा वही उसे पर नजर बनाए रखनी है। उत्तर पश्चिम और पश्चिम दिशा में यात्रा करना बहुत शुभ रहेगा।